जो हमारे चैनल के रेगुलर व्यूअर है ना, उन्हें पता होगा हम अपनी वीडियोस में ना कहीं ना कहीं टीजर दे देते हैं अगले आने वाले प्रोडक्ट का या अगले आने वाली वीडियो का। ऐसे भी हमने पैंतीस हजार वाले हेडफोन की वीडियो बनाई थी, उसके अंदर इसका छोटा सा टीजर दिया था और लोगों ने पहचान लिया था भैया G five O two X plus light speed का रिव्यू आने वाला है। मैंने कहा बिल्कुल। तो यहाँ पे हमारे पास आया Logitech G five O two X plus light speed wireless RGB gaming mouse. बहुत लंबा नाम एंड काम तो पता ही आपको Logitech के, एकदम फुल premium पेरिफेरल्स। तो सीन क्या है, Logitech ने भी अपना फाइव ओ टू एक्स यानी कि जो हमारा पहले जी फाइव ओ टू था उसका सक्सेसर लॉन्च किया और उसमें तीन वेरिएंट है, एक वायर्ड वाला है, एक वायरलेस में lightspeed करके मॉडल है और ये हमारा plus lightspeed वाला है। ये सबसे टॉप नॉच और premium वाला है। बाकी सबके लिंक्स मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप चेकआउट कर लेना। अभी इसको खोलते हैं और जानते हैं इसके बारे में। यहाँ पे सबसे पहले आपका mouse निकल जाता है और उसके नीचे रिप्लेसेबल बटन मिलेगा, ये भी दिखाता हूँ आगे कहाँ लगता है। एक डोंगल मिल जाएगी कनेक्शन के लिए, एक यहाँ पे type A to type C cable मिल जाती है फॉर कनेक्शन, एक यहाँ पे type C to type A का एक्सटेंडर हमारे को मिल जाएगा। ये बेसिकली एक्सटेंशन के लिए आप वायर के थ्रू इसको कनेक्ट करके लगा दो, आप अपनी dongle on the go table पे आगे रख सकते हो और उसके ऊपर अपना डोंगल लगा सकते हो। एंड यस, हमारी कागजी बातचीत को हम कैसे भूल सकते हैं। यहाँ पे यूजर मैनुअल थोड़े बहुत कागज मिल जाएंगे और Logitech का स्टिकर मिल जाएगा भैया बढ़िया वाला। बिल्ड एंड डिजाइन से शुरुआत कर लेते हैं। premium बिल्ड में ही आता है, एक तरफा बढ़िया बिल्ड क्वालिटी यहाँ पे हमारे को मिलती है, एकदम स्टर्डी एंड बढ़िया क्वालिटी का प्लास्टिक यूज किया हुआ है। ऊपर से हमारे को मैट फिनिश में मिलेगा, यहाँ पे साइड में हमारे को रबर ग्रिप मिलती है, कुछ इस तरीके का आपका डिजाइन है। राइट हैंडेड mouse है हमारा ये, और इधर से भी हमारे को रबर ग्रिप मिल जाएगी। एंड ये वाला जो पोर्शन है हमारा, इसमें जलती है लाइटें, कुछ ऐसी आपको लाइट मिल जाएगी। ये भी ऑरेंज कलर की है क्योंकि कनेक्टेड नहीं है। अभी rgb के तड़के भी दिखाता हूं आपको। Then नीचे आपको पीटीएफ फीट मिल जाएंगे यहाँ पे हमारे को फॉर स्मूथ ग्लाइड, और यहाँ पे हमारा ऑन ऑफ का बटन है। एंड ये डोंगल की स्टोरेज मिल जाएगी, यहाँ पे आपने डोंगल रख सकते हो। और भाई ये हमारा थर्टीन बटन mouse है, आपको दिखाता हूँ टोटल। एक तो ऑन ऑफ का बटन हो गया, एक यहाँ पे इंस्टेंट डीपीआई स्विच दो, फॉरवर्ड बैकवर्ड चार, दो मेन क्लिक छह, दो डीपीआई चेंज करने के क्लिक आठ, एक स्क्रॉल को क्लिक करना हो नौ, और एक बटन यहाँ पे है दस, और एक हमारा ये स्क्रॉल वाला है ग्यारह, और हमारा जो स्क्रॉल व्हील है वो भी आप लेफ्ट राइट में क्लिक कर सकते हो भाई साहब। तो तेरह बटन हो गए टोटल, थर्टीन बटन mouse है ये। इसको सिर्फ gaming की तरह ही ना देखा जाए, ये प्रोडक्टिविटी के लिए बहुत काम आएगा। आप मल्टीटास्किंग करते हो, वीडियो एडिटिंग करते हो, ज्यादा बटन की रिक्वायरमेंट है, ये डेफिनेटली उनके लिए काम आने वाला है। आपको एक्सपीरियंस वाले पार्ट में बताऊंगा कैसे कैसे आपके काम आ सकता है। और ये साइड बटन मैं आपको दिखा रहा था, ये डीपीआई स्विच वाला बटन है, इससे आपके दो लेवल्स की डीपीआई आप सेट कर सकते हो। और आप अगर gaming कर रहे हो, कभी आपको फास्ट डीपीआई चाहिए और कभी आपको नॉर्मल, जो आपकी नॉर्मल डीपीआई है वो चाहिए, तो इसके बीच में दो डीपीआई स्विच आप रख सकते हो। क्लिक करोगे दूसरी डीपीआई हो जाएगी, क्लिक छोड़ोगे पहली डीपीआई हो जाएगी। ये गेमर से बहुत काम आएगा। लाइक कुछ स्नाइपिंग वाली आप गेम खेल रहे हो तो स्नाइपिंग में आपको स्लो डीपीआई चाहिए और फास्ट मूवमेंट में फास्ट चाहिए, तो on the go DPI switch. और ये बटन हम चेंज भी कर सकते हैं, हमारे साथ इसको ये वाला बटन मिला था और ये हम इसके ऊपर ऐसे लगा देंगे तो ये क्लोज हो जाएगा, फिर ये दबता नहीं है यहाँ पे। तो दबाना है तो ये बटन, नहीं दबाना तो ये बैक कर दो उसको। और इस mouse का जो वेट है हमारा वो वन जीरो वन हंड्रेड ग्राम्स के आसपास है। तो एक्चुअल लाइट वेट mouse तो नहीं है, बट येस आपको फील बहुत जबरदस्त देगा। gaming के टाइम पे ऐसी कोई दिक्कत नहीं आती। हाँ, हमने Logitech का G Pro X super light हमने रिव्यू किया था, वो बहुत ही ज्यादा अलग है, वो प्योरली स्पोर्ट्स प्लेयर के लिए है, बट ये भी gaming के मामले में बढ़िया एक्सपीरियंस देता है। सबसे पहली चीज rgb, rgb के तड़के मिलेंगे आपको बहुत तगड़े। यहाँ पे कुछ इस तरीके का डिजाइन आपको मिलता है और फुली कस्टमाइजेबल rgb है।
एट एलईडी लाइटिंग है इसके अंदर, और आप इसको कस्टमाइज कर सकते हो Logitech के जी हब सॉफ्टवेयर में जाके। और यहाँ पे इसके सॉफ्टवेयर में जाओगे तो आपको प्रीसेट्स मिल जाते हैं, अलग अलग प्रीसेट आप सेटअप कर सकते हो। Then यहाँ पे रेट आपको मिल जाएगा, ब्राइटनेस कितनी रखनी है वो मिल जाएगी। Then free style effect आपका आता है, फ्री स्टाइल इफेक्ट में अलग अलग जोन में अलग अलग कलर्स आप कस्टमाइज कर सकते हो अपने हिसाब से। Then यहाँ पे एनिमेशन आपको मिल जाएगी, एनिमेशन में भी डिफरेंट डिफरेंट इफेक्ट्स हैं जो आप यहाँ पे कस्टमाइज कर सकते हो। और इसके अंदर LightForce switches यूज किए गए हैं जो हमारे hybrid optical mechanical switches हैं, का बहुत तगड़े लेवल के switches हैं। gaming अगर आपको करनी है काफी रिलायबल है और काफी प्रिसाइज एक्चुएशन है इनका, और जो रिस्पॉन्स है वो भी बहुत क्रिस्प है। मतलब gaming में तो फुल और मजा आएगा आपको। एंड डेफिनेटली वायरलेस मॉडल है ये हमारा, प्रो ग्रेड कनेक्टिविटी आपको मिलेगी। पिछली जनरेशन से 68% फास्टर रिस्पॉन्स रेट है इसका, तो इनपुट लैग वगैरह तो मतलब भूल जाओ, मतलब इतने महंगे mouse में भी इनपुट लैग सोचोगे आप? नहीं सोचना भाई साहब। अब आप इतना महंगा mouse लोगे तो सेंसर मैटर करता है। सेंसर इसके अंदर यूज हुआ है Hero 25K gaming grade sensor, incredibly precise है भाई, मतलब बहुत ही तगड़ा। मैंने इससे वॉर जोन वगैरह खेल के देखा, जो फील है ना इसकी, मतलब जो इसका ग्रिप है और जो इसका जो सेंसर है उससे एक तरफा एक्सपीरियंस मिलता है। एंड इस mouse का सबसे बड़ा हाईलाइट जिसके अंदर आपको डुअल मोड स्क्रोलिंग मिलती है। एक तो नॉर्मल प्रिसाइज रैचेटिंग मोड मिलता है जो नॉर्मली सारे mouse के अंदर मिलता है, उसके बाद इस बटन से आप इसको चेंज कर सकते हो। उसके बाद ये हाइपर फास्ट स्पिनिंग में कन्वर्ट हो जाता है, इससे आपको पूरा का पूरा पेज स्क्रॉल करना हो, आपको स्क्रॉल से कोई फास्ट मूवमेंट करनी है, चाहे gaming के टाइम पे या इवन आप प्रोडक्टिविटी टास्क कर रहे हो, ये बहुत काम आता है वहां पे। और यहाँ पे mouse में आपको बता रहा था लेफ्ट एंड राइट का बटन मिलता है। लेफ्ट एंड राइट आपका ये प्रोडक्टिविटी बहुत काम आएगा, लाइक आप एडिटिंग करते हो या फिर लेफ्ट टू राइट स्क्रॉलिंग आपको करनी है तो इन बटन्स के थ्रू आप चेंज कर सकते हो। अब आपका वायरलेस डिवाइस है तो बैटरी बैकअप मैटर करता है। इसके अंदर आपको टोटल 120 आवर्स का बैटरी बैकअप मिलता है जो कंपनी क्लेम करती है फुल चार्ज के बाद। 120 आवर्स आप इसको लगातार यूज कर सकते हो। एंड यस, महंगी बातचीत वाला mouse है, software support डेफिनेटली मिलेगा। Logitech जी हब कितनी बार बताया, तो सॉफ्टवेयर दिखाता हूं आपको। तो यहाँ पे Logitech जी हब का कुछ ऐसा सॉफ्टवेयर आपको दिख जाएगा। यहाँ पे मेरा कीबोर्ड और mouse कनेक्टेड है। mouse पे जैसे हम क्लिक करते हैं यहाँ पे हमारा mouse आता है बड़ा हुआ। और सबसे पहले आपको सेंसिटिविटी के ऑप्शन मिलेंगे, यहाँ पे आप डीपीआई सेट कर सकते हो, इवन अपना पोलिंग रेट यहाँ पे चेंज कर सकते हो। 1000 हर्ट्ज का पोलिंग रेट आपको मिलता है इस mouse के अंदर। एंड उसके बाद असाइनमेंट्स आपको मिलेंगे, लाइक आप कीज कस्टमाइज कर सकते हो, लाइक जो जी एट और जी सेवन है हमारी, इस पे डीपीआई अप एंड डाउन हमारा सेट है। उसके अलावा जैसे प्राइमरी क्लिक है इसको आप डिसेबल कर सकते हो, उसके बाद हमारा स्क्रॉल है इसको डिसेबल कर सकते हैं। उसके अलावा आप लेफ्ट साइड में देख सकते हो यहाँ पे हमारे सारे बटन है। फॉर एग्जाम्पल हमारे को कॉपी का बटन है, इसको ड्रैग एंड ड्रॉप करके प्राइमरी क्लिक पे अगर सेटअप करना है तो ये पे हमारा प्राइमरी क्लिक पे कॉपी का बटन सेट हो जाएगा। ये तो मैंने प्राइमरी क्लिक पे ऐसे सेट कर दिया था। फॉर एग्जाम्पल आप इसको अगर व्यू टू पे क्लिक करते हो तो यहाँ पे साइड वाले बटन है, कॉपी पेस्ट के लिए आप यहाँ पे कर सकते हो, ये आपके एडिटिंग में काम आ जाएंगे। नीचे प्रोडक्टिविटी के बटन है, नेविगेशन के बटन है, तो जैसा काम आपको करना है वैसा बटन असाइन कर सकते हो। यहाँ पे कीज का ऑप्शन मिल जाता है, कीज असाइन कर सकते हो, then actions assign कर सकते हो एप्लीकेशन के, then macros आपको मिल जाएंगी। आपको अपनी मैक्रो क्रिएट करनी हो, अपनी कस्टमाइजेबल कोई भी आपको रिपीट करनी है, टॉगल करनी है, सीक्वेंस चाहिए, सारी टाइप की मैक्रो आप यहाँ बना सकते हो। Then system में अगर आप जाओगे तो सिस्टम कीज आपको यहाँ पे मिल जाएंगी जो आप यहाँ पे आप अपनी असाइन कर सकते हो पूरे mouse के ऊपर। Then main हमारा लाइट सिंक आ जाता है, ये हमारा लाइटों वाली बातचीत है। यहाँ पे आपको डिफरेंट डिफरेंट इफेक्ट्स मिल जाएंगे जो मैंने आपको अभी पहले बताया। इवन ऑडियो विजुअलाइजर भी मिलता है, जिस टाइप की ऑडियो चलेगी उसके अकॉर्डिंग आपकी rgb वगैरह होती है यहाँ पे। Then यहाँ पे हमारे को फ्री स्टाइल मिल जाता है, हम इसको कस्टमाइज कर सकते हैं अलग अलग जोन में अलग अलग कलर्स अगर हमारे को करने हो तो हम यहाँ पे फुली कस्टमाइज कर सकते हैं। ये चीज मेरे को बहुत सही लगी। Then animations आ जाएंगी, कुछ कुछ डिफरेंट डिफरेंट टाइप के एनिमेशन हमारे को यहाँ पे मिलते हैं जो हम यहाँ पे सेटअप कर सकते हैं mouse पे। और final part, gaming experience and even productivity experience. सबसे पहले gaming की बात बताऊं तो मैंने वॉरजोन खेल के देखा, भाई बढ़िया एक्सपीरियंस आपको मिलता है। सबसे पहली चीज तो उसकी जो ग्रिप है, mouse की ग्रिप बहुत तगड़ी है और बढ़िया सेंसर होने की वजह से जो मूवमेंट्स वगैरह काफी प्रिसाइज रहती है। मतलब ओवरऑल यार क्या बोलूं इसके बारे में, भाई पंद्रह हजार का mouse है, पंद्रह हजार के हिसाब से आप क्या एक्सपेक्ट करोगे? डेफिनेटली बहुत ही तगड़ा gaming एक्सपीरियंस रहता है। लाइक अगर आप एक नॉर्मल mouse यूज कर रहे हो और एकदम से आप ये यूज करो तो लगेगा भाई कुछ तो premium आइटम आई है हाथ में, मतलब mouse आया हाथ में। अब जरूरी नहीं है कि premium और महंगी की तरफ जाओ, इसके साथ इसके दो वेरिएंट और हैं जो थोड़े कम प्राइस पे आते हैं एंड इवन फीचर्स भी थोड़े कम आते हैं इनके अंदर। एंड जैसे कि सॉफ्टवेयर पार्ट मैंने आपको बताया तो बटन्स कस्टमाइज आप कर सकते हो, वो कस्टमाइजेशन चाहे गेम में यूज करो चाहे अपनी प्रोडक्टिविटी में यूज करो। जैसे मैं एडिटिंग के लिए इसको यूज कर रहा था, एडिटिंग में मेरे को जो लेफ्ट और राइट स्क्रॉल वाला है वो काफी काम आया। और हमारे को टाइमलाइन छोटी बड़ी करनी होती है ना, तो हमारे को पूरा स्क्रॉल बार बार ना घुमा के सीधा हाइपर फास्ट फ्री स्पिन पे मैं कर देता हूं, तो हमारी टाइमलाइन एकदम से पूरी छोटी हो जाती है कंट्रोल ऑल्ट दबा के ना, तो वो चीज मेरे को एडिटिंग में काफी काम आई। और बाकी इतने सारे कस्टमाइजेबल बटन है तो उसको आप अपने अकॉर्डिंग असाइन करो, आपका काम काफी इजी कर देगा ये। And yes, talking about the conclusion, तो इन चीजों के लिए भाई कोई कंक्लूजन नहीं होता, जस्ट जिसका बजट है वो ये परचेज करेगा। लिंक मैंने दिया है डिस्क्रिप्शन में। एंड एक चीज हमेशा बोलता हूं, premium mouse या premium कोई भी पेरिफेरल लेने से आप गेमर नहीं बनोगे, पहले अच्छे गेमर बनो फिर premium चीजें खरीदो, ठीक है। यानी कि आपने पंद्रह हजार का mouse लिया, नहीं भाई साहब मैं ही श्राउड बनूंगा, मैं ही किल पे किल ले जाऊंगा, ऐसा नहीं होता। ये काफी premium एक्सपीरियंस ऐड करता है, वैल्यू ऐड करता है, बट यस स्किल भी मैटर करती है। तो बस इसी बात पे लाइक मारो वीडियो को और सब्सक्राइब करो चैनल को पहली बार आया तो कमेंट करके बताओ आपको mouse कैसा लगा, या आप भी कोई Logitech का mouse यूज करते हो तो उसका एक्सपीरियंस शेयर करो। एंड कोई सजेशन, कोई क्वेरी, कोई फीडबैक, सब कुछ लिख डालो कमेंट सेक्शन में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो तक के लिए बाय।